हेलो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप अपने च्छत पर कोई सबजी उगाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपके दिमाग में आएगा बहुत सारे मिटी चाहिए बहुत सारा खाद चाहिए बहुत सारे मिनरल्स चाहिए उसके बाद आप तरह तरह के वीडियो देखेंगे यूट्यूब पर काफी कन्फ्यूजन किरियेट होगा फिर आप करेंगे या तो वह आपको बहुत मुश्किल से करेंगे या फिर आप सोच सोच कर ही परिशान हो जाएंगे कि इतना सारा प्रोसेस इतनी सारी चीजें की जरूरत है तो हम यह नहीं कर सकते हैं लेकिन आज की इस वीडियो में यह सारे भरम मैं आपके तोड़ दूँगी और एक ऐसा ट्रिक और टेकनिक मैं आपको बताऊंगी जिससे आपको कहीं कोई परिशानी नहीं होगी ना कोई खात डालना है ना कोई मिट्टी की जरूरत है और ना ही किसी एक्स्ट्रा मिनरल्स की जरूरत है तो वो कैसे करेंगे आज मैं आपको बताओंगी आपके अपने ही gardening channel gardening with worms में चलिए दोस्तों वीडियो को देखते हैं तो ये देखें दोस्तों थोड़ा समय आपको जलक दिखा देती हूँ ये है एक धर्मा कोल का पेटी जो मैंने लिया है जहां पर मचली मार्केट होता है वहीं से मैंने ये मंगवाया है ये काफी सस्ता पड़ा मुझे 40 रूपीज का तो ये मुझे काफी अच्छा लगा इसक कचड़ा बनने से रुख जाता है इसको कोई न कोई कचड़ा के रूप में गार्वेच के रूप में फेक ही देगा तो इसमें भी आप जो है एक कचड़े में जाने वाली चीज को यूज करेंगे तो कहीं न कहीं कचड़ा हमारे देश में कम होगा तो ये भी एक सवाच भ चलीव है दो महीनते का दो महीने का मैंने पहले मैं इसका प्रोशिस सुरू हुआ और दो महीने में इसमें फूलो करनी पड़ेगों काफी जो महीनते है लग धृटा इस के लिएyse से थांग से कहने अभी हमें во जो किरागा ल Indians को शेत करना सच शॉल जो हमाँ थान। काफी दिनों में ये बड़े होंगे और भी फुरूटिंग होगी तो वीडियो में दोस्तों बने रहिएगा वो टेकनीक भी मैं आपको करकी दिखाऊंगी नासित बताऊंगी प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाऊंगी थाके आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे और मैंने फुरूटिंग पाने के लिए इसमें क्या डाला कीड़े ना लगने के लिए इसमें क्या डाला कब कब क्या रूटीन फॉलो की सारा कुछ मैं आपको बताऊंगी तो ये देखे दोस्तों ये हमने सबसे पहले लिया है ये थर्मा कोल का डबबा कहां से लिया वो मैंने आपको बता दिया है इसमें कुछ नहीं करना है इसमें आपको simply कुछ holes बना लेने हैं बेस में जैसे हर pot में किया जाता है water drainage के लिए तो इसको सबसे पहले चलिए हम उल्टा कर लेते हैं इस परकार से और इसमें holes बनाना काफी easy है यह काफी soft होता आपक काफी easy है यह holes बनाना कोई बच्चा भी इस तरीके से holes इसमें बना सकता है तो जट जट मैंने 15-20 holes बना लिये हैं क्योंकि यह काफी बड़ा है जिसे 15-20 holes होने जरूरी है अब हम इसे सीधा कर लेते हैं सीधा कर लेने के बाद आप देख पाएंगे कि holes हो गये हैं उसके बाद इसे रखने का तरीका मैं आपको बता देती हूं इसका surface आप देख पाएं कि यह बिल्कुल plane है अगर हम इसे direct जमीन पर रख देंगे तो drainage hole से जो हमने भी बनाए हैं उ तो उसके लिए सबसे पहले मैंने देखी हैं दो इटे रखी हुई हैं उसके उपर मैंने इसको रख दिया अब वाटर जो है असानी से निकल पाएगा तो यह ऐसे रखना है जो गीरे नहीं हिले डूले नहीं अगर जादे जोर से हवा चलती है तो वह आपको कंफर्म कर ले कोई भी भी मैं कोई वcare में किचन वेस्ट प्याज वह अटलिस्ट की एक प्याज भी रख ती हूँ तो उसका भी चिल का होता है वो मैं संभाल के रखती हूं उसको भी मैं यूज कर लेती हूँ अपने गार्डन में अपने पौधों के अपर तो इस तरीक एस्थे से जो भ मैंने इसे खाने के लिए सही नहीं समझा तो मैंने इस परकार से एज एक्सपेरिमेंट इस परकार सी इसको लगा दिया उसके उपर से कुछ दिनों के बाद जब फिर से किचन वेश्ट जमा हुआ तो फिर से मैंने उपर से इसको कभर कर दिया डेली कुछ न कुछ हमारे यहा आधा से 1 kg kitchen waste निकलता ही है सब के घरों में तो वही मैंने दिन बा दिन जैसे ही kitchen waste जमा होते गया इसके उपर डालते गई, डालते गई और साथ में इसमें garden waste भी मैंने डाला जैसे जैसे garden की सफाई करती, कुछ waste निकलते तो मैंने इसी में डाल देती थी कुछी दिनों में इसमें जो है मकई की स्प्रॉटिंग स्टार्ट हो गई जब मकई की स्प्रॉटिंग स्टार्ट हुई तो मैंने उसके उपर किचन वेस्ट नहीं डाला बलके आस पास में डालने लगी इसी तरीके से करते करते वो प्लांट मेरा बड़ा होता गया और ये जो ग्रो हुआ काफी जल्दी हुआ क्योंकि सेम डे पर मैंने कुछ मकई के बीज दाने निकाल करके ग्रो बैग में भी लगाएं अभी मैं उसका हाइट और साइज दिखाऊंगी और ये बताऊंगी कि इसमें आपने देखा ज्यादा तर वीट्स नहीं थे कुछ दिन पहले मैंने किया गार्डन वेश्ट डाला तो परपल हाट के कुछ ब्रांच थे वो मैंने डाल दिया तो वो अभी कुछ ग्रो हो रहा है अदर्वाइस कोई इसमें वीट्स नहीं है और इसकी हाइट जो है बारा से चौदा फूट है इस प्लांट की जो जिनरली खेतों में देखने को मिलती है गमले में नहीं मिलती है और जो मैंने ग्रो बैग में लगाया हुआ है सेम डे पर चलिए मैं उसको भी दिखा देती हूँ ताके आपको डिफरेंस पता लगे ये देखे दोस्तों ये मैंने ग्रो बैग में ग्रो किया था तो इस तरीके से इसकी हाइट अभी करीब चार फूट है और इसमें काफी सारे वीट सापको नजर आ रहा है है जो मैं हमेशा साप करती हूँ लेकिन ये डिफरेंस मुझे दिखाना था तो अभी मैं दस दिन से इसको साप नहीं कर रही ताके आपको डिफरेंस पता लगे कि किचन वेश्ट में अगर हमने प्लांट लगाये है तो उसमें वीट की कोई प्रोब्लम नहीं होती और प्लांट जो है दुगनी तिगनी तेजी से ग्रो करता है और हम जो मिट्टी खाद और ये और वो मिक्स क करते हैं तो उसमें जो है वीट्स भी निकलता है और प्लांट की ग्रो उतनी नहीं हो पाती है जैसे कि इस टेकनीक से हुआ है जो मैंने आपको अभी दिखाया है अब दोस्तों टाइम है बताने का कि इसमें फूरूटिंग कैसे स्टार्ट हुई और मैंने इसमें क्या डाल है ना कोई फूरूटिंग होने के लिए कोई चीज डाली है मैंने इसमें कुछ भी का मतलब कुछ भी नहीं डाला है हाँ इसमें मैं पानी जरूर डालती हूं जब बारिश नहीं होती है तो इसके पत्ते थोड़े मुर्जाने लगते हैं तो इसमें मैं पानी सिप डाल देत भी अपने आप इस्टार्ट हो गए क्योंकि मगई के पौधे को पता है कि उसे मगई बनाना है तो उसके लिए आपको फोर्स करनी के लिए जोरत नहीं है वो खुद ही वक्त आएगा तो प्रोड्यूस करेगा न्यूट्रिशन की कमी तो होई नहीं सकती है क्योंकि छिलकों से बहहें निूट्रिशन्स और किसी चीज में पाई ही नहीं जाते है कि इसमें जितने भी परकार के फ़ाल और सबजी चिलके है गार्डन वेस्ट है तो इस से अच्छा निट्रिशन 보면 पादो kो मिल ही इसके इलावा अगर आप कोई और सब्जी लगाना चाहते हैं, तो कैसे लगाएं, जैसे टमाटर लगाना चाहते हैं, उसको बीज मढ डालिएगा, साबुत टमाटर डाल दीजेगा, सेम लगाना चाहते हैं, या कोई और सब्जी लगाना चाहते हैं, तो साबुत ही डाल तो दोस्तो नियम के अनुसार अब वक्त है सवाल पूछने का तो आज का मेरा सवाल है कि मैंने अपने प्लांट की हाइट कितनी बताई है और वो वीडियो के अंदर मैंने बताया है तो वीडियो ध्यान से देखिएगा और जवाब मेरे कमेंट सेक्षन में दीजिएगा ताक और एक कमेंट का रिप्लाइ करती हूँ तो दोस्तों मिलते हैं मेरे नेक्स टुडियो में तब तक के लिए बाई टेक केर हैपी गाडिनिंग्ग